गुड मॉर्निंग प्यारे विद्यार्थियों, गायत्री विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक विद्यालय SANCHORE के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा सिक्स का व्याकरण का आज का प्रकरण है प्रत्यय प्रकरणम भाग एक। इन्हीं प्रकरण के साथ में मैं मुकेश कुमार वर्मा। तो आइए प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस प्रकरण के अंदर हम प्रत्यय की परिभाषा, प्रत्ययों के प्रकार, प्रत्यय क्या है, उनके उदाहरण, इन प्रकार से हम इस प्रत्ययों को जानेंगे। अब प्रत्यय प्रकरणम, तो सबसे पहले आज के इस प्रकरण के अंदर हम इस प्रत्यय की परिभाषा को समझते हैं। तो देखिए, जो शब्द किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अर्थात धातु क्रिया शब्द के बाद में पश्चात किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करने के लिए जोड़ा जाता है। जो शब्द किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अथवा धातु क्रिया शब्द के बाद में किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करने के लिए जोड़ा जाता है तो उसे क्या कहेंगे अपन? प्रत्यय कहते हैं। प्रत्ययों के प्रकार, तो देखिए प्रत्यय जो है मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एक है आपके लिए कृत प्रत्यय, दूसरा कौन सा है? तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब हम पढ़ते हैं कृत प्रत्यय क्या है और तद्धित प्रत्यय क्या है। तो देखिए कृत प्रत्यय, कृत प्रत्यय क्या है? कृत प्रत्यय मूल क्रिया अर्थात धातु, संस्कृत में बोलते हैं धातु, हिंदी में बोलते हैं जिन्हें क्रिया। तो इस धातु के मूल रूप अर्थात धातु के मूल शब्द के बाद में, क्रिया के मूल क्रिया शब्द के तुरंत बाद में अलग-अलग अर्थों का बोध कराने वाले जिन प्रत्ययों को जोड़ करके संज्ञा, विशेषण, अव्यय तथा कहीं-कहीं क्रियापद का भी निर्माण किया जाता है। अर्थात पहले तो आपको ये याद रखना है कि प्रत्यय जो है वह हमेशा पीछे जुड़ते हैं। कहाँ जुड़ते हैं? पीछे। उपसर्ग पूछा जाए तो इसके विपरीत आगे जुड़ते हैं। तो मूल क्रिया शब्द के बाद में अलग-अलग अर्थों का बोध कराने वाले, क्रिया शब्द के बाद में जुड़ करके अलग अलग अर्थों का क्या बोध कराएँगे? कहीं संज्ञा शब्द बनेगा उसका, कहीं विशेषण बनेगा, कहीं अव्यय तथा कहीं के क्रियापद का निर्माण किया जाता है। तो उन प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहते हैं। हालाँकि इन्हें इसी प्रकार से भी व्यक्त कर सकते हैं कि क्रिया के पीछे जुड़ कर के अर्थ में परिवर्तन करते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। तो कृत प्रत्यय वे है जो कहाँ जुड़ते हैं? क्रिया के बाद में। अब देखते हैं हम कृत प्रत्ययों में कौन कौन से प्रत्यय आते हैं। तो देखिए कृत प्रत्ययों में कौन कौन से प्रत्यय आते हैं। तो कृत प्रत्ययों के अंदर कतवा, लयप एवं तुमन आदि प्रत्यय आते हैं। कतवा में सॉरी कृत प्रत्ययों में कतवा, लयप, तुमोन, अनियर, कत, कतवतु, सत्री, सानस, इस प्रकार से ये प्रत्यय जो है वह कृत प्रत्ययों के अंदर आते हैं। तो इनमें हम पढ़ते हैं सबसे पहला कतवा प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय पढ़ेंगे? तो कतवा प्रत्यय। इतने बहुत ही इजी हैं, इसमें कोई आपको डरने की ज़रूरत नहीं, आराम से इन्हें आप याद कर सकते हैं, इन्हें आप बस समझना होगा। तो देखिए कतवा प्रत्यय, कतवा प्रत्यय में क्या होता है? देखिए विद्यार्थियों, कतवा प्रत्यय, कतवा नाम लिखा हुआ है, कतवा, इस कतवा जो है आप समझिए कतवा एक प्रत्यय है। तो इस कतवा में से प्रथम वर्ण क, इस प्रथम वर्ण क जो है, इस क का लोप हो जाता है। तो क का लोप होकर के केवल तवा शेष रहता है। तो देखिए विद्यार्थियों यहाँ पर क्या शेष रहा है? तवा। तो जहाँ तवा शेष रहता है वहाँ पर कतवा प्रत्यय बनता है। जहाँ तवा शेष रहता है वहाँ पर कौन सा प्रत्यय बनता है? तो कतवा प्रत्यय, अर्थात पूर्वकालिक क्रिया को, जो पहले क्रियाएँ हो गई है उन क्रियाओं को बनाने के लिए कर या कर के अर्थ में उपसर्ग रहित कतवा प्रत्यय जहाँ होगा वहाँ पर उपसर्ग आगे जुड़ा हुआ धातुओं में नहीं होगा। तो उपसर्ग क्या है ये भी अपन ने आगे के टॉपिक में पढ़ लिया है। तो उन क्रिया शब्दों में कतवा प्रत्ययों को जोड़ा जाता है। जहाँ पर आगे उपसर्ग नहीं होगा तो वहाँ पर कतवा प्रत्यय को जोड़ा जाता है। साथ में कतवा का तवा शेष रहता है, वो इस प्रत्यय की एक पहचान है। क्या है? पहचान। क्या शेष रहता है? तवा। तो यहाँ पर देखें इस कतवा प्रत्यय से बने हुए शब्द रूप, अर्थात कतवा प्रत्यय का किया गया प्रयोग। कतवा प्रत्यय का प्रयोग सबसे पहले आगे क्या है? धातु। और धातुओं के पीछे तुरंत क्या जुड़ते हैं? ये प्रत्यय। धातुओं के कहाँ जुड़ते हैं? पीछे। आप कर्ता कतवा प्रत्यय को जोड़ करके कतवा प्रत्यय से बना हुआ रूप और उन शब्द का क्या अर्थ निकलता है, उनका अर्थ।
तो देखें गम धातु, सबसे पहले कौन सा धातु आया है? गम धातु। कौन सा प्रत्यय जोड़ा अपन ने? कतवा प्रत्यय। तो गम धातु में कतवा प्रत्यय के जुड़ने पर क्या शब्द बना है? गत्वा। अर्थ क्या हुआ? जाकर। क्या अर्थ हुआ? जाकर। क्री धातु कत्वा, क्री धातु क्या हुआ? क्री धातु में कत्वा प्रत्यय जुड़ा, कृत्वा करके। अस धातु जिसका भू, कृत्वा प्रत्यय जुड़ने क्या बना? भूत्वा। तो क्या अर्थ हुआ? होकर। जी धातु जितना, कत्वा प्रत्यय जोड़ने पर बना है जितवा, जीत कर। इसी प्रकार देखें देखना, दृष्ट धातु कत्वा प्रत्यय जुड़ने पर बना है दृष्टवा, देखकर। यहाँ पर स्तुत्व सल संधि हो रही है, व्यंजन संधि। पी धन कत्वा तो पीत्वा पीकर। पठ धन कत्वा पठित्वा पढ़कर। इसी प्रकार देखें पृष्ठ धातु पूछना, तो कितवा प्रत्यय जुड़ने का बना पृष्ठवा। जिस प्रकार दृष्टवा बना इसी प्रकार क्या बना है? पृष्ठवा पूछ कर। रक्ष धातु के योग में कतवा प्रत्यय जोड़ने पर बना है रक्षित्वा, रक्षा करके। लिख धातु में कतवा प्रत्यय जोड़ने पर क्या बना है? लिखित्वा, लिख कर। इसी प्रकार देखें स्मृति धातु स्मरण करना, याद करना, कतवा प्रत्यय जुड़ने पर बना है स्मृत्वा, याद करके, याद करके। अब देखते हैं अपन लेप प्रत्यय। तो देखें पहले अपन ने कतवा प्रत्यय में बार वापस देखते हैं अपन। तो कतवा प्रत्यय की अपन ने पहचान क्या पढ़ी थी कि पीछे क्या शेष रहता है? तवा। तो यहाँ पर सब में पीछे क्या आया है? तवा। तो जहाँ तवा शेष रहा है वहाँ पर कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है? कौन सा जुड़ा हुआ है विद्यार्थियों देखें आप। तो बच्चों कतवा प्रत्यय जुड़ा हुआ है। अब हम देखते हैं अगला प्रकरण लेप प्रत्यय। क्या पढ़ते हैं अपन? लेप प्रत्यय। देखिए लेप प्रत्यय में क्या होता है? लेप प्रत्यय है वह भी कतवा के समान स्थान पर ही प्रयुक्त होता है। कतवा के समान स्थान पर कौन सा प्रत्यय जोड़ा जाता है? लेप प्रत्यय। जब क्रिया धातु से पूर्व कोई उपसर्ग जुड़ा हुआ हो तो वहाँ पर कतवा प्रत्यय नहीं जोड़ा जाएगा, बल्कि कतवा के स्थान पर लेप प्रत्यय जोड़ा जाता है।
और लय प्रत्यय भी कर या कर के अर्थ में ही होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जहाँ पर आगे धातुओं के आगे क्या जुड़ते हैं? उपसर्ग। बाद में क्या जुड़ते हैं? प्रत्यय। तो जहाँ पर आगे उपसर्ग जुड़े हुए हो तो वहाँ पर अपन लय प्रत्यय को ही जोड़ा जाएगा, वहाँ पर क्त्वा प्रत्यय कभी भी जोड़ा नहीं जाता है। अब देखिए लय प्रत्यय में क्या होता है। लय प्रत्यय में आगे के ल का और पीछे के प का लोप हो जाता है। इन दोनों के लोप हो जाने पर केवल यह शेष रहता है। क्या शेष रहता है? यह। तो जहाँ यह शेष रहता है वहाँ पर कौन सा प्रत्यय हो रहा है? लप। क्त्वा प्रत्यय में जिस प्रकार से तवा शेष रहता था उसी प्रकार ल प्रत्यय में से ल तथा प का लोप हो जाने पर केवल य शेष रहता है। अगला देखें, ल प्रत्यय से बने हुए शब्द। उपसर्ग अभी अपन ने पढ़ा कि ल प्रत्यय के आगे क्या जुड़े रहते हैं, तो उपसर्ग जुड़े हुए रहते हैं। तो लेप से प्रत्यय से आगे क्या है? उपसर्ग। और उपसर्ग के तुरंत बाद में क्या है? धातुओं। और उन धातुओं के पीछे क्या लगा हुआ है? प्रत्यय, लेप प्रत्यय। और उपसर्ग, धातु और प्रत्यय तीनों मिलकर के क्या रूप बनता है? प्रत्यय से वह रूप। और उसका क्या अर्थ निकलता है, तो बाद में क्या पढ़ते हैं अपन उसका अर्थ। तो देखिए यहाँ पर सम जो है वो क्या है? उपसर्ग है। तो सम उपसर्ग के अंदर कौन सी धातु जोड़ी अपन ने? अस धातु, जिसके भू। ल प्रत्यय जोड़ने पर क्या बना शब्द? संभूय। पीछे क्या आया? य, जो अभी अपन ने पढ़ा कि यह शेष रहता है। सम उपसर्ग अस धातु और प्रत्यय जुड़ा है उसमें लेप, क्या बना? संभूय, जिसका अर्थ क्या हुआ है? एकत्रित होकर, कर या कर के अर्थ में आ रहा है, पीछे कर आया है। उप, उपसर्ग धातु है क्री, क्या बना? लेप प्रत्यय जोड़ने पर उपकृत्य, अर्थात उपकार करके। प्री धातु उपसर्ग चल धातु, लेप प्रत्यय जोड़ने पर बना है प्रचल्य, जिसका अर्थ क्या हुआ? चलकर। बी उपसर्ग जी धातु, लेप प्रत्यय जोड़ने बना है विजित्य, जीत कर। आ उपसर्ग दा धातु, लेप प्रत्यय जोड़ने में बना है आदाय, अर्थात लेकर। आ उपसर्ग नी धातु, लेप प्रत्यय जोड़ने में क्या बना? आनीय, लाकर। सम उपसर्ग पठ धातु के जोड़ने से और उसमें अंत में लेप प्रत्यय को जोड़ने पर बना है समपठय, अर्थात पढ़कर।
सम उपसर्ग भक्ष धातु भक्षण करना, खाना, लप प्रत्यय संभक्ष्य अर्थात खाकर। सम उपसर्ग रक्ष धातु लप प्रत्यय के जोड़ने पर क्या बना है? संरक्ष्य, रक्षा करके। वी उपसर्ग स्मृति धातु स्मरण करना, याद करना। लप प्रत्यय क्या बना? विस्मृत्य अर्थात भूल कर। आगे वी जुड़ने पर क्या बना है? विस्मृत्य अर्थात भूल कर, स्मरण यानी याद करना। वी उपसर्ग हस धातु लप प्रत्यय विहस्य यानी कि हंस करके। तो प्यारे विद्यार्थियों, इस उपसर्ग के अंदर क्या बताया आपने, पीछे क्या शेष रहता है? यह तो आदाय, पाठनीय, संभोय, संभक्ष्य, संरक्ष्य, विस्मृति, इन सब में पीछे क्या आ रहा है? यह। कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? लप। लप प्रत्यय में क्या शेष रहता है? य। ल और प का शेष, प का लोप होने पर पीछे यह शेष रहता है, तो यह यहाँ पर शेष रह रहा है। और इसकी विशेषता क्या है कि आगे क्या जुड़े रहते हैं? उपसर्ग। तो जहाँ धातुओं के आगे उपसर्ग हो, लेप जुड़ने पर पीछे यह शेष रहता है, तो वहाँ पर कौन सा प्रत्यय हो रहा है? लेप प्रत्यय हो रहा है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो के अंदर आपको लेप प्रत्यय और क्त्वा प्रत्यय, ये दोनों प्रत्यय जो हैं आपको समझ में अच्छी तरह से आ गए होंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपसे उम्मीद रखता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक करना नहीं भूलें, इसको आप लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर इस यूट्यूब चैनल को आप पहली बार देख रहे हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलें। तो प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं अपन अगले वीडियो के अंदर। धन्यवाद।